क्रिकेट के इतिहास में कई दिग्गज लखनऊ से ही रहे। आज फिर राजधानी लखनऊ में हम आपको लेकर आए हैं, जहां पर शहीद और देश की आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले गोविंद वल्लभ पंत एकेडमी के द्वारा उनको एक श्रद्धांजलि के रूप में यहाँ पर एक क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित की गई है, जिसमें जिसमें जो बच्चे हैं जिनको एक मंच नहीं मिल पाता है, जो अपने करियर को लेकर आगे नहीं बढ़ पाते हैं। और आज अच्छी बात यह है कि जो प्रतियोगिता, जो ये क्रिकेट टूर्नामेंट रखा गया है, ये भी कैरियर स्पोर्ट स्टेडियम लखनऊ यहाँ पर रखा गया है, जो आईआईएम रोड पर है। और जो ब्रेक हुआ था, टी ब्रेक हुआ था, अब यहाँ स्कोर भी है, यहाँ पर लोग भी हैं। सबसे बड़ी बात है कि इस पूरे इस प्रतियोगिता में सहयोग जो मिला वो कांग्रेस के कई दिग्गज नेताओं का मिला। कांग्रेस के दिग्गज नेताओं में हम आपको बता दें कि यहाँ पर कई नेता ने शिरकत की है और जिनका योगदान मिला, जो हौसला अफजाई करने के लिए यहाँ पर आए हैं, जिनमें सैयद इमरान, मोहम्मद सफ़ी, मोहम्मद शफीक और आनंद सिंह पहुँचे हैं, जिनसे हम बात करेंगे। और जो जो जीबी पंत एकेडमी है और जिसके कोच है अभिषेक चौरसिया, जो नेशनल प्लेयर भी रहे हैं और अपने भारत का नाम रोशन किया है, नेपाल से कई ट्रॉफी जीत कर आए हैं, कई प्रतियोगिता जीत कर आए हैं, जिनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले कोच से बात करेंगे। दूसरी चीज़ आपको बता दें कि जो टीम है उनका भी नाम शहीदों के, जो देश की आज़ादी में जिनकी भूमिका रही, जो संविधान में जिनकी भूमिका रही, भीमराव अंबेडकर के नाम से क्रिकेट टीम का नाम रखा गया है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर टीम का नाम रखा गया है। जानते हैं कि कौन सी टीम खेल रही है, कितने स्कोर हैं, क्या लगता है कौन जीतने वाला है। क्या परिचय है आपका, क्या स्कोर चल रहा है?
सत्ताईस पे आठ सत्ताईस पे आठ अंबेडकर टाइटन्स है इस टाइम सुभाष चंद्र बोस की टीम बहुत ही अच्छी गेंदबाजी कर रही है और ये हमें लगता है कि चालीस बयालीस पे रोक लेंगे अंबेडकर टाइटन्स को और ये एक आसानी से मुकाबला जीत सकते हैं इस हिसाब से अभी।
क्या परिचय है आपका?
मैं मनीष यादव, मैं कमेंटेटर हूँ हिंदी का।
तो बड़ी अच्छी कमेंट्री कर रहे हैं, ये बता रहे हैं कि कौन सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज है, कौन गेंदबाज है, कौन अपनी कला का प्रदर्शन कर रहा है, कौन उस बॉल पे छक्के चौके मार रहा है। हम अभी बात करेंगे अभिषेक से, जो कोच हैं, नेशनल प्लेयर रहे हैं और जिनके द्वारा प्रतियोगिता यहाँ पर आयोजित की गई है। बच्चों की जो बच्चों को एक मंच देने का सफल प्रयास किया गया है। जो ये वो बच्चे हैं जिनको मंच ना मिलने के कारण ये आगे नहीं बढ़ पाते हैं। अब शायद यहाँ से जाकर आज एक ट्रॉफी जीतकर शायद इनका हौसला बढ़े। अभिषेक, क्या कहना चाहोगे, क्या बताना चाहोगे आज अपने एकेडमी के बारे में और इस क्रिकेट टीम के बारे में?
जीबी पंत Cricket Academy है जो कि हमारी यहाँ आगरा एक्सप्रेसवे के पास है और जो कि बिल्कुल मुफ्त है खिलाड़ियों के लिए और उनको ध्यान रखा गया क्योंकि आजकल जैसा माहौल है कि कोई कोच नहीं चाहता कि बच्चे आगे बढ़े या फिर बच्चे नहीं चाहते उनमें कुछ करने का जुनून नहीं होता कि वो आगे नहीं बढ़ पाते। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के हमने किया एक दो दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया जिसमें हमने अपनी Cricket Academy के नाम से किया है, जो कि गोविंद बल्लभ पंत जो कि हमारे क्रांतिकारी रहे हैं और भारत के यूपी के मुख्यमंत्री रहे हैं, पहले मुख्यमंत्री भी रहे हैं, तो उन्हीं के नाम से हमने ये सब आयोजित किया है और जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसमें पूरे देश के लड़कों ने प्रतिभाग किया था सात तारीख को हुए ट्रायल में, जिसमें जो अच्छे लड़के हैं आज उनका मैच है और उसमें से हमारे भारत के उत्तर प्रदेश के कई ज़िलों से इटावा, कन्नौज, मैनपुरी, इधर इलाहाबाद, प्रयागराज, जो कि देवरिया, बहुत सारे जे उन्नाव, बहुत सारे ज़िले से खिलाड़ियाँ प्रतिभाग कर और अपनी प्रतिभा दिखा रहे हैं। और मैं ये भी कहना चाहूँगा इसमें जो खिलाड़ी अच्छे होंगे उनको हम अपनी एकेडमी में एक साल के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग देंगे और एक साल के लिए पाँच बच्चों के स्पॉन्सरशिप करेंगे।
चलिए चलिए, एक साल के लिए अपनी एकेडमी के द्वारा सहयोग देंगे। हमारे साथ कांग्रेस के नेता आनंद सिंह हैं, युवा नेता हैं और आज बच्चों के हौसले को बढ़ाने आए हैं। आनंद जी, क्या कहना चाहेंगे जीबी पंत जी के बारे में और आज की इस क्रिकेट प्रतियोगिता के बारे में?
पहले तो मैं अभिषेक भाई को बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ कि उन्होंने ऐसा मतलब टूर्नामेंट करा रहे हैं और काफ़ी मेहनत करते हैं ये। और इसमें जो प्लेयर्स खेल रहे हैं इस क्रिकेट ग्राउंड पे, इनके अंदर जो जुनून है खेल जगत का, उसको अभिषेक जो है काफ़ी मजबूत कर रहे हैं। हो सकता है इनका भविष्य जो है यहाँ से धीरे धीरे आगे बढ़ के इंटरनेशनल खेलेंगे। तो अभिषेक भाई इसमें बहुत गरीब के लिए या मतलब किस प्रकार से नहीं आ पा रहे हैं, बाहर निकल पा रहे हैं खेल जगत से, जो अंदर उनके कीड़ा बैठा है वो नहीं दिखा पा रहे हैं, तो अभिषेक भाई उस पर पूरी मदद करते हैं। जीबी पंत के नाम से ये अपना।
अच्छा चलिए, एक सवाल, आप कांग्रेस से आए हुए हैं, प्रियंका गांधी भी इन दिनों अच्छा क्रिकेट खेल रही हैं, यूपी में अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। अगर सरकार बनती है तो इस एकेडमी या इन बच्चों के भविष्य के लिए आपकी पार्टी क्या कदम उठाएगी, आप क्या कर, करेंगे?
देखिए, मेरी पार्टी किसी भी मतलब खेल जगत हो या किसी भी तरीके का हो, उसमें पूरी तरीके से मदद करेगी। आने वाले समय में युवाओं का भविष्य जो है उसको सरकार अगर मेरी आती है तो पूरी मदद करेगी, किसी प्रकार से हो, खेल जगत से हो या किसी भी टूर्नामेंट या कुछ भी कराएँ तो उसमें पूरी तरीके से सहायता करेगी। और इस प्रकार से जो यहाँ पे क्रिकेट में ग्राउंड चल रहा है तो उस पर मैं ज़्यादा भी राजनीति के बारे में बातचीत नहीं कर सकता।
बिल्कुल बिल्कुल, मेरा कहना है कि अगर सरकार बनती है तो इस स्टेडियम के लिए क्या करने वाले हैं आप, मेरा सवाल ये है।
ये स्टेडियम किसी वो नहीं है,
मतलब मतलब इनकी एकेडमी।
इनकी एकेडमी के लिए पूरी तरीके से मदद करेगी, यहाँ से लगा के दिल्ली तक के जहाँ भी कोशिश होगी, जहाँ तक के इनको ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ पे कांग्रेस पार्टी इनकी पूरी मदद करेगी।
चलिए चलिए। तो ये आनंद सिंह थे और ये बच्चे प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी प्रतिभा का। दिखाना चाहेंगे कुछ क्लिपिंग जो साफ तौर पर बच्चे खेल रहे हैं और जो अंबेडकर टाइटन्स है, जिन्होंने बताया अभी अंबेडकर टाइटन्स और सुभाष चंद्र बोस इलेवन जो यहाँ पर आज इस मंच पर प्रदर्शन कर रही है, इस कैरियर इंस्टीट्यूट के स्टेडियम में प्रदर्शन कर रही है। अब देखने की बात है कि कौन मैन ऑफ द मैच होगा, कौन विजेता होगा, ये भी हम आपको अपनी खबर में दिखाएंगे। लेकिन हमारा उद्देश्य यही था कि मंच चाहे क्रिकेट का हो चाहे राजनीति का हो, कैरियर को लेकर आज जीबी पंत एकेडमी ने जो कदम उठाया है उसको दिखाने की एक सार्थक कोशिश हमारे द्वारा की गई कि यहाँ से जो भी जाए वो नेशनल खेले और देश का, भारत का नाम रोशन करे। जैसे अभिषेक ने लखनऊ से जाकर नेपाल में क्रिकेट खेला और वहाँ से एक ट्रॉफी हासिल की। अब उनकी, उनका भी सपना है कि जो क्रिकेट टूर्नामेंट आयोजित किया गया है उसके माध्यम से ये बच्चे जो उत्तर प्रदेश के विभिन्न जनपदों से आए हैं अपने भविष्य को उज्जवल कर सकें। तो अंबेडकर टाइटन्स क्रिकेट टीम की विपिन कुमार हमारे साथ हैं, जो कैप्टन है, जो नेतृत्व कर रहे हैं, जानते हैं किस जनपद से आए हैं और आज जो जीबी पंत एकेडमी है जिन्होंने एक मंच देने की कोशिश की, उनके बारे में उनकी क्या राय है, क्या कहना चाहेंगे? अपने परिचय के साथ बताइए, कहाँ से हैं, क्या करने का सपना है और आज क्या करके जाएंगे यहाँ से?
जी करने का बात तो है तो मैच जीत के जाएंगे। और मेरा नाम विपिन कुमार है और मैं जनपद लखनऊ से हूँ। जी।
क्या लगता है लखनऊ के लोग अब इंटरनेशनल तो खेल ही चुके हैं, कई क्रिकेट टीम में हमारे लखनऊ के लोगों ने भारत का नाम रोशन किया है, तो आप क्या करने वाले हैं?
जी जैसा उन्होंने किया उससे और अच्छा ही हम करना चाहेंगे।
और अच्छा करना चाहेंगे। काफ़ी नर्वस हैं, क्या लगता है जीतेंगे कि नहीं?
जीतेंगे बिल्कुल सर।
जीतेंगे। मैन ऑफ द मैच किसको मिलेगा? किसको लगता है कॉन्फिडेंस है कि मुझे मिल जाएगा? बताइए।
पाएगा जो बढ़िया से बढ़िया खेलेगा अच्छा प्रदर्शन करेगा उसी को मैन ऑफ the मैच मिलेगा।
आप में कॉन्फिडेंस है, आप अच्छा प्रदर्शन करोगे कि नहीं?
हाँ हम तो अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
चलिए, आप का परिचय क्या है, किस क्रिकेट टीम से है, मतलब टीम का नाम क्या है आपकी? अभी अभी कौन सी टीम है आपकी जो खेल रहे हैं?
सुभाष चंद्र बोस टीम है मेरी।
तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की टीम है जिसके कैप्टन है, संचालक हमारे साथ है, जो टीम को लीड कर रहे हैं। क्या कहेंगे आज जीबी पंत एकेडमी के बारे में और अपनी इस प्रतियोगिता के बारे में?
जीपन Cricket Academy जो अच्छा जो है टूर्नामेंट ये करा रही है, जो छोटे से छोटे ऑर्गेनाइज़र भी हैं मेरे, मैं उन्नाव से आता हूँ और जी बिलोंग करता हूँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमरजीत राजपूत है और मेरी जी।
तो अमरजीत, कौन जीतने वाला है आज?
जी तो कॉन्फिडेंस तो मेरा है ही है ऑलरेडी मेरे बॉलर अच्छा किए हैं तो तैंतीस रन पे टीम है और बहुत जल्द से जल्द जीतने की कोशिश।
तो बल्लेबाजी का इंतजार।
जी जी बल्लेबाजी।
तो बल्लेबाजी का इंतज़ार है और जो अंबेडकर टाइटंस है, जो अंबेडकर की टीम है वो खेल रही है, बल्लेबाजी कर रही है। अब देखने की बात है कि जीबी पंत एकेडमी ने इनको एक मंच तो दिया, अब इंटरनेशनल ये कब खेलेंगे, कब भारत का नाम रोशन करेंगे, इस हौसले को लेकर और इस हौसले को हौसला अफजाई करने के लिए अभिषेक के द्वारा बड़ा कदम उठाया गया है और जीबी पंत एकेडमी के द्वारा बड़ा कदम उठाया गया है। अभिषेक, क्या कहना चाहोगे, जीतने वाली टीम को क्या मिलने वाला है?
जीतने वाली भैया टीम को पुरस्कार मिलने वाला है, जो कि ट्रॉफीज़ है, मेडल है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि ये तो चलो एक याद के लिए हो जाता है, दूसरी चीज़ क्या है, इनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा। पहली बात तो ये है कि एकेडमी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। हाँ, और दूसरी चीज़ ये है कि अगले साल होने वाले नेशनल गेम्स के लिए मार्च में हम इसमें से पाँच बच्चे सेलेक्ट करेंगे जो कि ये खेलेंगे।
पांच बच्चे भी सिलेक्ट करेंगे, उनको शायद कोच भी, कोचिंग भी फ्री देंगे ये एक साल। क्यों अभिषेक?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
एक साल की कोचिंग भी आप लोगों को फ्री मिलेगी, तो बड़ा जोश के साथ खेलिए और जीत कर आज कम से कम इस क्रिकेट प्रतियोगिता में अपने नाम को रोशन करिए। सहयोगी शहूर के साथ मैं विक्रम लखनऊ से, और लगातार दिखाएंगे, चाहे मंच राजनीति का हो, चाहे वो क्रिकेट का स्टेडियम, हम हर जगह पर पहुंचेंगे।